हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे नींबू का खट्टा मीठा अचार, जिसे आप पूरे साल स्टोर करके खा सकते हैं और यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप पराठे, पूरी या चपाती किसी के भी साथ खाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने आधा किलो नींबू लिए हैं। नींबू को हमें बिना दाग धब्बे वाले लेना है और इन्हें अच्छे से धो करके सूखे कपड़े से हमें इसे साफ़ कर लेना है, इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे। एक नींबू को हम आठ हिस्सों में कट करेंगे और इनके जो बीज हैं उन्हें निकाल देंगे। इस प्रकार हम सारे नींबुओं को कट कर लेंगे। इसमें आपको बस एक बात का ध्यान रखना है कि कहीं से कहीं तक हमें पानी नहीं लगाना है। थाली भी गीली नहीं होनी चाहिए, हाथ भी गीले नहीं होने चाहिए। अब मैंने सब नींबुओं को काट लिया है, इसको हम एक साफ बर्नी में डाल लेंगे। उसके बाद डाल देंगे इसमें नमक। तो तीन से चार चम्मच इसमें मैं डालूंगी नमक। नमक डाल करके हमें इसे चौदह से पंद्रह दिन के लिए रख देना है। हमें इसे धूप में नहीं रखना है, बस इसे ढक्कन लगाकर नीचे हमारे किचन में ही रख लें। दो तीन दिन में हम इसे चलाते रहेंगे। तो नींबू में हम नमक को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे रख देंगे। दो तीन दिन में आप इसे चलाते रहें इस प्रकार, तो हमारे नींबू गलकर तैयार हो जाएंगे चौदह से पंद्रह दिन में। तो चौदह से पंद्रह दिन हो चुके हैं, हमारे नींबू गल चुके हैं। तो अब मैं बनाऊंगी चाशनी। आधा किलो नींबू के लिए मैंने आधा किलो गुड़ लिया है। गुड़ में यह अचार बहुत ही टेस्टी लगता है, तो आप इसे गुड़ के साथ ही बनाएं। और ये मैंने लिया है दो कप पानी, मतलब आधा ग्लास पानी। आप देख सकते हैं हमारे नींबू बिल्कुल गल चुके हैं। चौदह से पंद्रह दिन के बाद हमने इसे चेक किया है। तो अब हम बना लेते हैं चाशनी। चाशनी के लिए गैस पर हम रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे गुड़। गुड़ डालने के बाद हम इसमें एक कप पानी डाल देंगे। पानी हमें कम ही डालना है क्योंकि गुड़ भी पिघलता है। पिघलने के बाद हमारा गुड़ भी गीला हो जाएगा। तो हमें इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पिघालना है गुड़ को। तो धीरे धीरे चलाते हुए हम इसे पिघालेंगे।
आप देख सकते हैं हमारा गुड़ मेल्ट होने लगा है। तो हम इसे लगातार चलाते हुए पूरा मेल्ट करेंगे। गुड़ हमारा पूरा मेल्ट हो चुका है। इसमें उबाल आना भी शुरू हो गया है। तो हम इसे दो मिनट के लिए उबालेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे नींबुओं को। सारे नींबू को हम इसमें ऐड कर कर इसके साथ हम इसे उबालेंगे। तो नींबू भी इसमें उबलना स्टार्ट हो गए हैं। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इन सब चीज़ों को हम इसमें मिक्स कर देंगे। यह अचार अभी बनने के बाद आठ दस दिन के बाद और और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा।
तो हम चाशनी को चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा प्लेट में गिरा कर देख लेंगे कि वह थोड़ी गाढ़ी होने लगी है। ठंडा होने के बाद इसका मतलब हमारे अचार बनकर तैयार है। हमें इसके लिए चिपचिपी चाशनी चाहिए, ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं लेना है। तो आप देख सकते हैं चिपचिपी चाशनी हमारी बनकर तैयार हो गई है। तो हमने कढ़ाई को गैस से नीचे उतार लिया है। अब इसे हम पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे किसी भी डिब्बे में भर लेंगे। डिब्बा हमारा बिल्कुल सूखा होना चाहिए, उसमें पानी नहीं होना चाहिए। और इसको पूरा ठंडा होने के बाद ही हमें इसे भरना है। तो हमारा तैयार है नींबू का अचार। कैसा लगा दोस्तों? प्लीज़ अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में बताएं। धन्यवाद।